सुनके खुशी हो रही है कि ऐसे मूवी अब हमारे देस में आ रही है इन बॉलिवूर बालों ने क्या किया करन जोहर कैसी मूवी बनाते हैं जिसमें दिखाया जाता है बड़े बड़े कॉलेज आयाज जादे रही जादे उहां पढ़ने जाते हैं लॉंडिया पटाते हैं ए हारा 370 सिकारा या फिर अभी कश्मीर फाइल और हिंदु तो जैसी मूवी आ रही है वह मूवी आ रही है जो हमारे देश में हुई असल घटना को दिखाती है कि आखिर में क्या हुआ है और आपको क्या पता है यहां पे चार सिर्ट पे कनहिया कुमार के साइन नहीं होते है उनको आतंगवादी कहने से मना कर दिया अभी हिंदु तो जो मूवी आई है हमने उसका ट्रेलर देख लिया है साथ अक्टूबर को रिलीज भी हो रही है यह मूवी उसी तरह अप पर जानी चाहिए जिस तरह दकस्मीर फाइल्स गई है मेरे तो यह ऑसकर के लिए साइद हमाम भी नॉमिनेट की आगया है दकस्मीर फाइल्स का तो हमैं इस बात तके लिए खुशी और से अवमें समयाई है जो यंदू-दू-दू करते है न िसलिया में उभागवादारी को अपमान करने के लिए बन्सके बंस बंस पर यह दिखाने के MICHAEL में बैठे talks चंद हमारे देश की ये कीड़े किस तरह देश को दीमक की तरह खाय जा रहे हैं उनकी असलियत क्या है वो दिखाया जाएगा अब ऐसी मूवी आ रहे हैं और हिंदु तो भी वही मूवी है तरह है ये मूवी ये दिखाने का प्रयास कर रहे है इन दिनों जो हमारे देश में चल रहे थे जिनको इस्टुडेंट्स के हम लोग जेन्यू जवालाल नहरू यूनिवर्सिटी बहुत बड़ा यूनिवर्सिटी वहाँ पे दिखाया जा रहा था कि किस तरह चात्र खड़े होते हैं अपने हक के लिए लड़ते हैं यह लोग डेड़े सो रुपया के लिए मार करते हैं मह हिंदू के खिलाफ हुए हर गति वीदियो को इंक्लूड किया गया है और मुझे गर्व हो रहा है यह कहते हुए कि अब भी समय है इस देश की हिंदू लड़की मैं बहुत सारे हिंदू लड़कियों के मुल्ले बॉइफरेंट बना रहे हैं तुम कहना अपने मुल्ले बॉ हम नहीं रखा गया है यह दिखाया गया कि किस तरह हमारे भारत को तोड़ने का हमारे भारत को काटने का मारे भारत को जलाने का जिसको हम मा कहते हैं हम हिंदू हम सचे हिंदू मा की तरह पूजते हैं उसको जलाने का प्रया कि इस हिंदू मुवी में वह सारे मुद्दे दि जो तुमने किया वो तुम्हें दिखाई दे रही है तो इसमें गलत क्या है सच्चाई तो हम दिखाएंगी ठीक उसी तरह जिस तरह हमने राम मंदिर और ज्ञांवला दिखाएंगे बहुत जल जामा मजईद और ताज महल में दिखाएंगा वो सच्चाई एक छोटे-छोटे क्लू के रुप में हिंदूत्व जैसी मुवी लाकर अब ये दिख रही है और देखो वो सब हिंदू भी देखो जो हमारे घर में भाय चारा का दुआई देखो यह क्या हुआ था तुमने तो नहीं देखा हुगा अरे छोड़ो यार इन लोगों का काम है अरे करहिया कुमारी था सवाल है कि कुछ लोग पर कैते हैं कि पहले पेटर सेंसर बोड करता था और आज के समय में सनातन बोर्ड बन चुका है वो पास जी बिखले मुश्यिम पर्शनल लोड्यों हो सकता है मुसलमान के लिए सारे हो सकते बोड बूसलमान के लिए हम अरे लिए कुछ नहीं यह जिसमें साफ है कि हम अपने गरंद के बारे में इस तरह बखान नहीं कर सकते हैं, खिर क्यों? मैं तुम लोगों की मंशा जानता हो, तुम हिंदू राष्ट बनाना चाहते हो, अगर हिंदू राष्ट ना बनाए, तो क्यों ना बनाए, मुझे एक जबाब चाहिए, तुम्हारे पास है न 56 संतावन देश, तुम्हें तो हिंदू स्तान में भी डर लगता है, जाओ, लेकि इनका संपत सीधा सनातन धर्म से है, और हाँ, हमारे सनातन धर्म को जब बहुत समय तक इस देश में खंगोला गया है, टुकडे-टुकडे किये गया है, उसका मजाग बनाया गया है, अब यह सच्चा ही है, अब पास होगी तो सनातन बोर्ड के द्वारा, और हाँ, इसलाम को बचाने के लिए, पूरे विश्व में इसलामी करन करना चाते हैं, और इतिहास गवाए कि हमारे देश में एक ही इतिहास रहा है, वह सनातन यूखा, और यह देश अगर होगा तो होगा सनातन यूखा इतिहास.